सभी को नमस्कार, मैं Vimal Kumar Yadav, सहायक आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय BEHROR के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हमारा डिस्कशन का टॉपिक है राष्ट्रीय आपात यानी National Emergency। ये टॉपिक एमए उत्तरार्ध और बीए द्वितीय वर्ष के अंदर जो पुस्तक चलती है भारतीय शासन एवं राजनीति, उसके सिलेबस का हिस्सा तो है ही। इसके अलावा जो विद्यार्थी विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत उपयोगी है, क्योंकि ये जीके का हिस्सा है और उसमें कई बार इमरजेंसी से लेकर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। राष्ट्रीय आपात, राष्ट्रपति शासन, वित्तीय आपात, इसको लेकर काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चाहे राजस्थान पुलिस की तैयारी, Delhi police, army, air force, navy, SSC, UPSC, RPSC, banking या रेलवे की तैयारी आप कर रहे हो, आपके लिए वीडियो बेहद उपयोगी साबित होगा। तो आइए चर्चा करते हैं राष्ट्रीय आपात को लेकर। दरअसल आपात उपबंध किस लिए संविधान में जोड़े गए? संविधान में इसलिए जोड़े गए थे ताकि देश की एकता, अखंडता और प्रभुता की रक्षा की जा सके। यानी कभी ऐसी इमरजेंसी की स्थिति हो तो देश की एकता और अखंडता को बनाए रखा जा सके, इसकी संप्रभुता को बनाए रखा जा सके। यानी सारी शक्तियां केंद्र सरकार के पास चली जाती हैं। यद्यपि ये जो सिद्धांत है ये संघवाद के विरुद्ध है, लेकिन जब देश ही नहीं रहेगा तो संघवाद का कैसे बचेगा? देश की एकता को बनाए रखने के लिए, देश की रक्षा के लिए संघवाद के सिद्धांत को त्याग दिया जाता है। संविधान का जो भाग 18 है और अनुच्छेद तीन सौ बावन से 60 है, उसमें आपात उपबंधों का वर्णन किया गया है। ये कई बार कंपटीशन में आ चुका है कि आपातकालीन प्रावधान संविधान के कौन से भाग में है, तो आपको याद रखना है भाग 18 और कौन से अनुच्छेद हैं, अनुच्छेद तीन सौ बावन से लेकर अनुच्छेद 360। तो भाग 18 का जो ये प्रावधान है ये जर्मनी के वाइमर संविधान से लिया गया है। तो आपको ध्यान रखना है, ये कई बार पूछा गया है कि देश भारत में आपातकालीन प्रावधान किस देश से लिए गए हैं, जर्मनी से लिए गए हैं। भाग 18 में तीन प्रकार के आपात की परिकल्पना की गई है। एक तो है राष्ट्रीय आपात जो अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत लगता है। ये लगता है युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत की जाती है। दूसरा अनुच्छेद 356 के तहत राज्य में संवैधानिक तंत्र जब विफल हो जाता है, किसी भी प्रांत के अंदर किसी राज्य में जब संविधान के अनुसार शासन नहीं चल रहा हो तो उसके अंदर राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाता है, तो उसको अनुच्छेद 356 के तहत लगाया जाता है। और तीसरा है जब देश के वित्तीय हालात खराब हो जाएं, आर्थिक हालत जो है बहुत खस्ता हो जाए, तो अनुच्छेद 360 के तहत वित्तीय आपात लगाया जाता है। तो आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे राष्ट्रीय आपात यानी National Emergency के बारे में। अनुच्छेद तीन सौ बावन जो है वो राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा से संबंधित है। अनुच्छेद तीन सौ तिरपन और चौवन है, उस राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा के प्रभाव क्या-क्या होंगे उनका वर्णन है। और अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन उनसठ में मूल अधिकारों पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है उसका वर्णन किया गया है।
तो सबसे पहले बात करते हैं राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा। राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत की जाती है। और कब करता है? जब राष्ट्रपति को ये लगता है कि ऐसी स्थितियाँ विद्यमान हैं जिसमें युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह हो गया है और उसके कारण भारत या भारत के किसी भाग की सुरक्षा संकट में है, तो वह पूरे देश के लिए या देश के किसी हिस्से के लिए राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा कर सकता है। तो युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह, ये तीन आधार हैं जिन पर राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा कर सकता है, जब पूरे भारत के लिए या भारत के किसी भाग के लिए। चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा सशस्त्र विद्रोह शब्द जोड़ा गया और आंतरिक अशांति शब्द हटा दिया गया। क्यों हटाया गया था? क्योंकि इंदिरा गांधी सरकार ने जब आपातकाल घोषित किया था वो आंतरिक अशांति के आधार पर किया था और बाद में मोरारजी देसाई सरकार ने आंतरिक अशांति शब्द को हटा के सशस्त्र विद्रोह जोड़ दिया गया था। राष्ट्रपति को यह लगता है युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह का जो संकट है वो नज़दीक है, कभी भी युद्ध छिड़ सकता है या आक्रमण हो सकता है या सशस्त्र विद्रोह होने की संभावना है, तो भी वह आपात की उद्घोषणा कर सकता है। कहने का मतलब युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह वास्तव में होता है उससे पहले भी अगर ऐसा होने की संभावना है, आशंका है, तो भी राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा की जा सकती है। चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा यह व्यवस्था की गई कि राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा राष्ट्रपति तभी करेगा जब मंत्रिमंडल लिखित में उसको परामर्श दे। बिना मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श के आपात की उद्घोषणा नहीं की जा सकती। यह प्रावधान चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर के द्वारा किया गया। क्यों किया गया? क्योंकि जब छब्बीस जून, पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को इंदिरा गांधी के द्वारा पूरे देश में आंतरिक अशांति के आधार पर जो राष्ट्रीय आपात थोप दिया गया था, तो वह बिना मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श के राष्ट्रपति को गुप्त सूचना देकर घोषित करवाया गया था। मंत्रिमंडल को विश्वास में नहीं लिया गया था कि आपात की घोषणा की भी जा रही है। तो इसको एक प्रकार की निरंकुशता माना गया और ये सोचा गया कि भविष्य में ये बात नहीं दोहराई जाए, तो ये प्रावधान किया गया कि मंत्रिमंडल लिखित रूप से देगा तभी राष्ट्रपति जो है आपात की उद्घोषणा कर सकता है। राष्ट्रपति आपात की उद्घोषणा को कभी भी बाद में वापस ले सकता है जब उसकी मर्जी हो। आपात की उद्घोषणा वापस लेने के लिए मंत्रिमंडल का लिखित परामर्श होना आवश्यक नहीं है। अब राष्ट्रपति जो है, मैंने आपको बताया कि अड़तीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर में खंड नौ में ये प्रावधान जोड़ा गया, तीन सौ बावन में खंड नौ में ये प्रावधान जोड़ दिया गया कि युद्ध, बाह्य आक्रमण और आंतरिक अशांति होने पर नहीं, बल्कि ऐसा होने की आशंका हो तो भी आपात की उद्घोषणा की जा सकती है।
उद्घोषणा का जो अनुमोदन है, अनुमोदन पहले क्या था कि दो माह में साधारण बहुमत से संसद का अनुमोदन आवश्यक होता था, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा यह प्रावधान किया गया कि जब देश में राष्ट्रीय आपात लगाया जाता है तो उसका अनुमोदन दो माह की बजाय एक माह में होना चाहिए और साधारण बहुमत की बजाय संसद के दोनों सदनों द्वारा विशेष बहुमत से उस उद्घोषणा का अनुमोदन होना चाहिए। अन्यथा अगर सदन उसका अनुमोदन नहीं करता है, संसद उस आपात की उद्घोषणा को पास नहीं करती है, स्वीकृत नहीं करती है, तो आपातकाल की उद्घोषणा समाप्त हो जाएगी। मान लीजिए ऐसा हो जाए कि आपातकाल की उद्घोषणा की जाए और 30 दिन के भीतर लोकसभा विघटित हो जाए या पहले से विघटित हो, तो उस स्थिति में राज्यसभा उसे विशेष बहुमत से अनुमोदित करेगी। और जब कभी लोकसभा का गठन होगा तो लोकसभा की पहली बैठक के 30 दिन के भीतर उसका अनुमोदन लोकसभा द्वारा होना चाहिए, अन्यथा वह लागू नहीं रहेगी। उद्घोषणा का अनुमोदन करने के लिए विशेष बहुमत चाहिए होते। विशेष बहुमत का मतलब है कि दोनों सदनों की कुल सदस्य संख्या के आधे से अधिक तथा उपस्थित और मतदान देर करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से ये पारित होनी चाहिए। उद्घोषणा की अवधि क्या रहती है? उद्घोषणा की अवधि जो है, अगर एक बार अनुमोदन कर दिया जाता है सदन के द्वारा तो वो छः माह तक लागू रहती है। पहले क्या सिस्टम था चौवालीसवें संविधान संशोधन से पहले कि राष्ट्रपति ने एक बार आपातकाल लगा दिया तो वो अनिश्चित काल तक लागू रहता था। चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा ये व्यवस्था की गई कि आपात की उद्घोषणा का अनुमोदन होने के बाद वो छः माह तक लागू रहेगी और छः माह में फिर संसद उसे यदि अनुमोदित कर देती है तो फिर वह छः माह और लागू रहेगी। ऐसे छः छः माह करके संसद के अनुमोदन के द्वारा उसे अनिश्चित काल तक राष्ट्रीय आपात को बढ़ाया जा सकता है, लेकिन हर छः महीने में संसद के दोनों सदनों के द्वारा उसका अनुमोदन होना आवश्यक है, अन्यथा वह लागू नहीं रहेगी। उद्घोषणा की वापसी, मैंने आपको बताया कि उद राष्ट्रीय आपात की घोषणा को वापस लेने के लिए मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श की आवश्यकता नहीं होती, बल्कि राष्ट्रपति कभी भी उद्घोषणा करके जो है राष्ट्रीय आपात को वापस ले सकता है, National Emergency को वापस ले सकता है। इसके अलावा लोकसभा जो है वो भी राष्ट्रीय आपात को हटाने का अधिकार रखती है। लोकसभा की यदि एक बटा दस सदस्य, लोकसभा यदि सत्र चल रहा है तो लोकसभा के स्पीकर को, और यदि सत्र नहीं चल रहा है तो राष्ट्रपति को जो है संसद का इसका लोकसभा का सत्र बुलाने के लिए कहेंगे। राष्ट्रपति या लोकसभा का अध्यक्ष सूचना प्राप्त होने के चौदह दिन के भीतर भीतर लोकसभा का सत्र आयोजित करेगा। लोकसभा के उस सत्र में यदि साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित कर दिया जाता है कि राष्ट्रीय आपात को वापस ले लिया जाए तो राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात को वापस लेने के लिए बाध्य होगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है।
तो क्लियर है कि आपातकाल की उद्घोषणा को राष्ट्रपति बाद में घोषणा करके कभी भी वापस ले सकता है और लोकसभा भी साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित करके राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा को हटवा सकती है। उद्घोषणा के प्रभाव क्या होते हैं? उद्घोषणा के प्रभावों की बात करें तो आपातकाल के दौरान अनुच्छेद तीन सौ तिरपन क के तहत जो केंद्र सरकार की कार्यपालिका शक्ति है उसका विस्तार राज्यों को निर्देश देने तक हो जाता है। वो राज्यों को निर्देश देते हैं कि वो अपनी कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग किस रीति से करेंगे। कहने का मतलब राज्यों की जो कार्यपालिका शक्ति है वह उस पर केंद्र की कार्यपालिका शक्ति का प्रभाव स्थापित हो जाता है, वो केंद्र की कार्यपालिका शक्ति के अधीन कार्य करती है। इसके अलावा संसद की विधायी शक्ति का भी विस्तार हो जाता है। अनुच्छेद 250 के अंतर्गत संसद राज्य सूची के किसी विषय पर आपातकाल के दौरान कानून बना सकती है। उस समय राज्य विधानमंडल की कानून बनाने की शक्ति समाप्त नहीं होती, बल्कि वो निलंबित हो जाती है। लेकिन जो ही आपात की उद्घोषणा समाप्त हो जाती है तो छः महीने में राज्य सूची के उस विषय पर संसद द्वारा बनाई गई विधि भी प्रभावी नहीं रहेगी। छः महीने बाद वो समाप्त हो जाएगी। एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि इमरजेंसी का जो डिक्लेरेशन है, आपात की उद्घोषणा है, वो भारत के राज्य क्षेत्र के किसी एक भाग के लिए की जा सकती है या संपूर्ण भारत के लिए भी की जा सकती है। मान लीजिए किसी भाग के लिए उसकी उद्घोषणा की गई है तो उसका प्रभाव जो है केवल उसी भाग पर नहीं होगा, बल्कि उन अन्य राज्यों पर भी जो है संसद का प्रभाव स्थापित हो जाएगा, केंद्र का प्रभाव स्थापित हो जाएगा, यदि लगता है कि उनकी सुरक्षा भी संकट में है। आपात उद्घोषणा के दौरान राष्ट्रपति को यह शक्ति प्राप्त होती है कि वो केंद्र और राज्यों के मध्य जो करों का बंटवारा है, राजस्व का जो वितरण है, उससे संबंधित उपबंधों में परिवर्तन कर सकता है या उन्हें समाप्त कर सकता है। ऐसे आदेश को संसद के दोनों सदनों के समक्ष रखा जाता है कि जो राजस्व वितरण को प्रभावित करते हैं तो उसको संसद के दोनों सदनों के अनुमोदन के लिए रखा जाता है। आ, मूल अधिकारों पर क्या प्रभाव होता है? जब राष्ट्रीय आपात लगता है तो अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के तहत अगर राष्ट्रीय आपात युद्ध और बाह्य आक्रमण के कारण लगाया गया है तो अनुच्छेद 19 में जो छह स्वतंत्रताएँ हैं, जैसे विचार और अभिव्यक्ति की, सभा या सम्मेलन करने की, कोई संघ बनाने की, समुदाय बनाने की स्वतंत्रता, भ्रमण की स्वतंत्रता, निवास की स्वतंत्रता, आजीविका की स्वतंत्रता, तो अनुच्छेद 19 की जो छह स्वतंत्रताएँ हैं, अनुच्छेद 19 के जो ये मूल अधिकार हैं, ये स्वतः ही निलंबित हो जाते हैं। कब निलंबित होते हैं? अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के तहत जब आपात की उद्घोषणा युद्ध और बाह्य आक्रमण के कारण की गई है तो तीन सौ अट्ठावन में यह प्रावधान है कि अनुच्छेद 19 स्वतः ही निलंबित हो जाता है। उसमें राज्य कोई ऐसी विधायी विधि बना सकता है या कोई कार्यपालिका ऐसा कोई कृत्य कर सकती है जो उन स्वतंत्रताओं में कमी करती है या छीनती है, उसे न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। लेकिन जब आपात की उद्घोषणा प्रवर्तन में नहीं है तो ये तुरंत प्रभावहीन हो जाती है, लेकिन वो होनी चाहिए आपातकाल से संबंधित।
यदि आपातकाल से संबंधित नहीं है, उसका वर्णन उस विधि में नहीं है कि आपात की उद्घोषणा से संबंधित है, तो उसे न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है। एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि यदि देश में राष्ट्रीय आपात सशस्त्र विद्रोह के आधार पर लगाया गया है तो अनुच्छेद 19 निलंबित नहीं होता है। अनुच्छेद 19 में प्रदत्त मूल अधिकार निलंबित नहीं होते हैं। ये बात चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा जोड़ी गई है। दूसरी बात, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में यह व्यवस्था की गई है कि राष्ट्रपति जो है अन्य मूल अधिकारों को निलंबित करने के लिए आदेश निकाल सकता है। यानी अनुच्छेद 19 तो मैंने आपको बताया कि राष्ट्रीय आपात जब लगता है युद्ध और बाह्य आक्रमण के आधार पर तो वो तो खुद ही निलंबित हो जाता है, लेकिन अन्य मूल अधिकारों को निलंबित करने के लिए राष्ट्रपति को अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत आदेश जारी करना पड़ता है कि और कौन-कौन से मूल अधिकार निलंबित होंगे। लेकिन एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि अनुच्छेद 20 और 21 राष्ट्रीय आपात की स्थिति में भी निलंबित नहीं किया जा सकता। ये कई बार कंपटीशन में पूछा जा चुका है कि कौन से ऐसे दो अधिकार, मूल अधिकार हैं जो निलंबित नहीं होते हैं। तो अनुच्छेद जो 20 है अपराधों से दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, और अनुच्छेद 21 जिसमें प्राण और दैहिक स्वतंत्रता, जिसे जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार भी बोलते हैं, वो कभी निलंबित नहीं होते हैं। चाहे राष्ट्रीय आपात ही क्यों न लगा हो, अनुच्छेद 20 और 21 के तहत प्रदत्त मूल अधिकार कभी निलंबित नहीं होते हैं। बाकी अन्य मूल मूल अधिकारों को निलंबित करने के लिए राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत आदेश जारी कर सकता है कि ये ये मूल अधिकार निलंबित होंगे। राष्ट्रपति जब संसद कोई इन मूल अधिकारों के निलंबन के, के संदर्भ में कोई विधि बनाती है या कोई कार्यपालिका करते करती है तो उसको इस बात का वर्णन करना होता है कि ये आपात की उद्घोषणा से संबंधित है, अन्यथा उन्हें न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है। जब आपात की उद्घोषणा समाप्त हो जाती है तो ऐसी, ऐसा कोई कानून या ऐसा कोई कार्यपालिका करते हुए तुरंत जो है प्रभावहीन हो जाता है। एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि जब आपातकाल की उद्घोषणा लागू हो तो संसद को यह अधिकार होता है कि एक बार में एक वर्ष के लिए लोकसभा के कार्यकाल को बढ़ा दे। जैसे इंदिरा गांधी ने लोकसभा के कार्यकाल को दो बार बढ़ाया था, तो लोकसभा के कार्यकाल को एक एक वर्ष करके बढ़ाया जा सकता है। लेकिन जब आपातकाल समाप्त हो जाएगा तो छः महीने तक, छः महीने के अंदर फिर उसके बाद ये घोषणा परिवर्तन में नहीं रहेगी और चुनाव कराए जाएँगे। यानी लोकसभा का जो कार्यकाल है वो एक एक वर्ष करके बढ़ाया जा सकता है जो आपातकाल लगाओ, क्योंकि चुनाव कराया जाना उस स्थिति में संभव नहीं होता है। मान लीजिए युद्ध लग रहा है, हो रहा है किसी दूसरे देश के साथ या आक्रमण कर दिया, तो इस स्थिति में चुनाव आयोग चुनाव थोड़े नहीं कराएगा, तो लोकसभा के कार्यकाल को बढ़ाया जा सकता है एक एक वर्ष करके। इसके अलावा जब राज्य के अंदर राष्ट्रपति शासन जो लगाया गया है, तो जब राष्ट्रीय आपात लागू होता है तो उसे राष्ट्रीय आपात लगाया गया है तो उसे अधिकतम तीन वर्ष तक बढ़ाने के लिए संकल्प प्रस्ताव पारित किया जा सकता है। एक बार में एक वर्ष के लिए प्रस्ताव पारित किया जाएगा। एक एक वर्ष करके अधिकतम तीन वर्ष के लिए किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन को बढ़ाया जा सकता है, बशर्ते कि निर्वाचन आयोग ये लिख के दे दे एक वर्ष के बाद में कि इस यहाँ चुनाव कराया जाना संभव नहीं है, अतः राष्ट्रपति शासन की अवधि को बढ़ाया जाए। आपात उपबंधों में संशोधन क्या क्या किए गए? चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा अनुच्छेद तीन सौ बावन में निम्न संशोधन किए गए कि एक तो आंतरिक अशांति की बजाय सशस्त्र शब्द विद्रोह शब्द रख दिया गया। दूसरा, ये लिखा गया, गया कि मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श से ही आपात की उद्घोषणा की जा सकेगी। दूसरा, पहले क्या होता था कि दो माह में साधारण बहुमत से अनुमोदन जरूरी होता था। चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा ये व्यवस्था कर दी गई कि राष्ट्रीय आपात लगाने के एक महीने के अंदर अंदर संसद के दोनों सदनों के द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से प्रस्ताव पारित होना चाहिए। पहले क्या था कि एक बार आपातकाल लगा दिया, वो लगातार लगा रहता था। अब ये घोषणा कर दी कि हर छः महीने में अनुमोदन किया जाना आवश्यक है। छः छः महीने करके इसे बढ़ाया जा सकता है। लोकसभा, पहले क्या था, राष्ट्रपति कभी भी वापस ले सकता था, लोकसभा को राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा वापस लेने का अधिकार नहीं था। अब लोकसभा को यह अधिकार दिया गया कि वह साधारण बहुमत से कभी भी राष्ट्रीय आपात को हटवा सकती है। लोकसभा के एक बटा सदस्य, एक बटा दस सदस्य, अगर लोक सत्तर चल रहा है तो लोकसभा स्पीकर को, सत्तर नहीं चल रहा है तो राष्ट्रपति को लिखित में सूचना देंगे और वो चौदह दिन के अंदर उसकी विशेष बैठक बुलाएगा। चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन व तीन सौ उनसठ में भी संशोधन किए गए कि जब युद्ध और बाह्य आक्रमण के आधार पर राष्ट्रीय आपात घोषित है तो अनुच्छेद 19 का मूल अधिकार स्वतः निलंबित हो जाएगा, लेकिन सशस्त्र विद्रोह के आधार पर राष्ट्रीय आपात लगाया गया है तो अनुच्छेद 19 की स्वतंत्रताएँ निलंबित नहीं होंगी। अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन का संरक्षण भी केवल उन्हीं विधियों को प्राप्त होगा जिसमें इस बात का उल्लेख किया जाएगा कि ये आप, ये आपातकाल से संबंधित है तथा उन्हीं कार्यपालिका कर्तव्यों को जो संरक्षण मिलेगा जो ऐसी विधि के अंतर्गत किए गए हैं। अनुच्छेद बीस इक्कीस को राष्ट्रीय आपात के दौरान भी निलंबित नहीं किया जा सकेगा। अनुच्छेद तीन सौ उनसठ का संरक्षण उन्हीं विधियों तथा उन्हीं कार्यपालिका कर्तव्यों को मिलेगा जिसमें इस बात का उल्लेख हो कि वो आपात से संबंधित हैं। बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा भी अनुच्छेद तीन सौ बावन में कुछ संशोधन किए गए थे कि राष्ट्रीय आपात संपूर्ण भारत या उसके किसी भाग के लिए भी लागू किया जा सकता है। इसके अलावा राष्ट्रपति जो है भिन्न भिन्न आधारों पर भिन्न भिन्न उद्घोषणाएँ कर सकता है। अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन और तीन सौ उनसठ में क्या अंतर है? अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के तहत जब आपात की उद्घोषणा जब होती है तो अनुच्छेद उन्नीस में प्रदत्त मूल अधिकार स्वतः निलंबित हो जाते हैं, लेकिन अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत जब किसी मूल अधिकारों को निलंबित करने के लिए राष्ट्रपति आदेश करता है तो अनुच्छेद बीस और इक्कीस जो है वो कभी निलंबित नहीं होते। इसके अलावा भाग तीन के शेष सभी मूल अधिकारों को निलंबित करने की शक्ति राष्ट्रपति को प्राप्त हो जाती है।
आपात के लागू रहने तक अनुच्छेद 19 निलंबित रहता है। आपात लागू नहीं होता तो वह स्वतः ही पुनर्जीवित हो जाता है। इसके तहत अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत निलंबित जो है मूल अधिकार जो है आपात के परिवर्तन या उससे कम अवधि तक जिनका आदेश में विनिर्दिष्ट किया जाए जारी रहते हैं। अनुच्छेद 19 के मूल अधिकार तभी निलंबित होते हैं जब युद्ध और बाह्य आक्रमण के आधार पर उद्घोषणा हो, सशस्त्र विद्रोह के आधार पर नहीं। अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत जो अन्य मूल अधिकार हैं 20 और 21 को छोड़कर, उन्हें चाहे किसी भी आधार पर राष्ट्रीय आपात घोषित हो, उन्हें निलंबित किया जा सकता है। आपातकाल के दौरान संसद में के द्वारा जो कानूनी विधियाँ बनाई गई हैं उनको न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती, जो अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के तहत बनती हैं। अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत जो विधियाँ आपातकाल में बनाई गई हैं उनको न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है आपातकाल के बाद। अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन के तहत मूल अधिकार व निलंबन स्वतः ही हो जाता है, राष्ट्रपति कोई अलग से आदेश नहीं निकालता। अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत अन्य मूल अधिकारों को के लिए अनुच्छेद 20 और 21 को छोड़कर अन्य मूल अधिकारों को निलंबित करने के लिए राष्ट्रपति को आदेश जारी करना पड़ता है। ये दोनों में अंतर है। ये परीक्षा में आए हुए विभिन्न सवाल हैं कि संसद द्वारा एक बार अनुमोदन हो जाए तो उद्घोषणा कितने दिन तक लागू रहती है? छः महीने तक। उद्घोषणा को अधिकतम कितने दिनों तक जारी रखा जा सकता है? तो छः छः महीने अगर संसद अनुमोदन कर सकती है तो अनिश्चित काल तक जारी रखा जा सकता है। उद्घोषणा वापस लेने के लिए क्या करता है राष्ट्रपति? उद्घोषणा वापस लेने की घोषणा करता है या फिर लोकसभा उसे साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित करके राष्ट्रपति को उद्घोषणा वापस लेने के लिए कह सकती है। अगर चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा ये बात जोड़ेगी कि अगर ऐसा संकट नज़दीक हो, युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह का, तो भी आपात की उद्घोषणा की जा सकती है, लेकिन ये मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श से ही की जाएगी और एक महीने के भीतर भीतर संसद के दोनों सदनों का अनुमोदन आवश्यक होगा। यदि मान लीजिए लोकसभा भंग है, राज्यसभा उसका अनुमोदन कर देती है, तो जब कभी भी लोकसभा की पहली बैठक होगी तो 30 दिन के भीतर भीतर आपात की उद्घोषणा का अनुमोदन लोकसभा के द्वारा किया जाना आवश्यक है। अनुमोदन जो होता है लोकसभा और राज्यसभा द्वारा वो विशेष बहुमत से किया जाता है, जिसका मतलब है कि कुल सदस्य संख्या के आधे से अधिक और उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत के द्वारा। आंतरिक, ये क्वेश्चन कई बार कंपटीशन में आ चुका है बच्चों के आंतरिक अशांति की बजाय सशस्त्र विद्रोह शब्द कौन से संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा। ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है कि अब तक देश में राष्ट्रीय आपात कब कब और कितनी बार लगाया गया है? तो तीन बार लगाया गया है, उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ इकहत्तर में और उन्नीस सौ पिचहत्तर में, अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत। उन्नीस सौ बासठ के आपात उद्घोषणा किस आधार पर की गई थी? जब चीन के द्वारा आक्रमण कर दिया गया था तो बाह्य आक्रमण के आधार पर 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को की गई थी।
संविधान के किस भाग में और किस अनुच्छेद में आपातकालीन प्रावधान है? भाग 18 और अनुच्छेद तीन सौ बावन से 60। किस देश से लिए गए हैं? जर्मनी के वीमर संविधान से। राष्ट्रीय आपात कौन से अनुच्छेद के तहत होता है? तीन सौ बावन के तहत होता है। किन आधारों पर तीन सौ बावन की घोषणा की है? युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह के आधार पर। आपात की उद्घोषणा भारत या उसके संपूर्ण संपूर्ण हिस्से या किसी एक हिस्से के लिए की जा सकती है। यह प्रावधान बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा किया गया था। मूल संविधान में सशस्त्र विद्रोह के स्थान पर कौन सा शब्द था? आंतरिक अशांति था। तो आज हमने राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में चर्चा की। आपका असाइनमेंट है कि आप राष्ट्रीय आपात का विस्तृत वर्णन करेंगे, उसे कॉलेज के व्हाट्सएप ग्रुप में या मेरे व्यक्तिगत नंबर पर भेज सकते हैं। कोई समस्या हो तो यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में, कॉलेज के व्हाट्सएप ग्रुप में या मेरे व्यक्तिगत नंबर पर भेज सकते हैं। उसका उचित समाधान करने का प्रयास मेरे द्वारा किया जाएगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।